Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi. मैं लाली वर्मा आप सभी विद्यार्थियों का magnet brains hindi में बहुत बहुत स्वागत करती हूं। Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो हिंदी मीडियम कक्षा सातवीं से बारहवीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन शत प्रतिशत फ्री प्रोवाइड करता है, वो भी बेस्ट क्वालिटी के साथ, क्योंकि शिक्षा के साथ नो समझौता। स्कूल एजुकेशन के साथ साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप देख सकते हैं magnet brains पर एब्सोल्युटली फ्री, जिसमें कोई पेड सब्सक्रिप्शन कभी नहीं लेना है, क्योंकि आपको पता है ना magnet brains की कथनी और करनी एक सी है। जो कहते हैं वही करते हैं और जो करते हैं सिर्फ वही कहते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं। हम बड़ी बड़ी बातें नहीं करते, हम छोटी छोटी बातों को समझते हैं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, हर एक विषय के वीडियोस वो भी बेस्ट क्वालिटीज के साथ आप देखते रहिए बस, क्योंकि किसी भी तरह से आपने यदि ध्यानपूर्वक नहीं देखा फिर आप कहेंगे ओहो देखिए कहा था बट ये तो समझ में नहीं आया, परीक्षा में ये प्रश्न आया, तो फिर बहुत सारे सवाल आपके मस्तिष्क में आ सकते हैं। कुछ सवाल तो आपके मस्तिष्क में आते ही होंगे। तो चलिए चलते हैं इस वीडियो की तरफ, जिस कविता का नाम है कुछ सवाल। कुछ सवाल विश्व प्रसिद्ध कवि महाकवि पाब्लो नेरुदा जी द्वारा रचित एक कविता है, जिसमें कवि ने अपनी कविता के माध्यम से अपने विचारों को एक रूप दिया है, साथ ही साथ एक रहस्यात्मक भी इनकी कविता है, क्योंकि टाइटल पढ़ते ही कुछ सवाल सोचते हैं क्या सवाल होंगे, क्या होगा इनमें, किस तरह के सवाल होंगे, आखिर क्या है ये। तो ये सारी बातें जो यहाँ पर कवि ने बताई हैं उनको ही हम कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के दौरान समझने वाले हैं। कुछ सवाल में और भी हम बहुत कुछ सवाल यहाँ पर ऐड करने वाले हैं, तो बने रहना मेरे साथ शुरू से लेकर अंत तक, ताकि आप बहुत अच्छे से सुनकर समझ सको और आपके मस्तिष्क में कुछ या बहुत कुछ या बहुत सारे सवाल यदि उठ रहे हैं तो उन सभी के उत्तर भी आप जान सकें। चलो शुरू करते हैं और चलते हैं सबसे पहले कवि परिचय की ओर। महान हस्ती के बारे में जानते हैं, पाब्लो नेरुदा जी के बारे में। पाब्लो नेरुदा जी शत शत नमन करते हैं, विश्व प्रसिद्ध कवि महाकवि पाब्लो नेरुदा का जन्म दक्षिणी अमेरिकी देश चिली के पराल शहर में 12 जुलाई सन 1904 को हुआ। नेरुदा जी का मूल नाम नेफ्ताली रिकार्डो रेस वसो ऑल्टो था, किंतु चेकोस्लोवाकिया के प्रसिद्ध कवि प्रसिद्ध कवि थे जिनका नाम था, देखिए अब ध्यान से सुनना कि वो कितने उनसे प्रभावित हुए, चेकोस्लोवाकिया वाकिया के प्रसिद्ध कवि जॉन नेरुदा की स्मृति में, जॉन नेरुदा जो थे चेकोस्लोवाकिया के प्रसिद्ध कवि जॉन नेरुदा की स्मृति में उन्होंने अपना नाम लिखना आरंभ कर दिया और इसी नाम से प्रसिद्धि पाई पाब्लो नेरुदा। उन्होंने सांतियागो में चीले विश्वविद्यालय में, कौन से विश्वविद्यालय में? चीले विश्वविद्यालय में फ्रेंच और शिक्षा शास्त्र की पढ़ाई की। नेरुदा की ख्याति एक विचारक और लेखक के साथ साथ राजनीतिक कार्यकर्ता के रूप में भी रही है।
लेखक भी रहे हैं और साथ ही साथ राजनीतिक कार्यकर्ता भी रहे हैं। सन 1927 में नेरुदा को काउंसलर बनाकर बर्मा भेजा गया। आठ वर्षों तक वह Ceylon, Java, Singapore, Buenos Aires, Madrid और बार्सिलोना में काम करते रहे। आठ वर्षों तक निरंतरता के साथ काम करते रहे। स्पेन के गृह युद्ध में रिपब्लिकन्स के पक्ष में उनकी नेतृत्वकारी भूमिका थी। जब स्पेन के गृह युद्ध मतलब समझते हो, आपसी जैसे शीत युद्ध टाइप का चलता रहता है जिसमें अधिक किसी मैदान या किसी जंग की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन हाँ गृह युद्ध मतलब उनके आपसी झगड़ों में, झगड़े नहीं कहेंगे युद्ध ही कहेंगे उसको, उसमें उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका अदा की, नेतृत्वकारी, अर्थात उन्होंने अपनी सेना को या अपने देश को लीड किया। सन 1950 में पिकासो और पॉल रॉबिन्स के साथ उन्हें विश्व शांति पुरस्कार दिया गया। सन 1950 में, याद रखना, क्योंकि उनकी जो नेतृत्वकारी भूमिका थी वो सराहनीय थी। उन्होंने किसी में किसी भी तरह से आग में घी डालकर आग को भड़काने का कार्य नहीं किया, बल्कि शांति स्थापित करने का कार्य किया। तो उन्हें 1950 में विश्व शांति पुरस्कार भी दिया गया। सन 1973 में उन्हें साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार भी मिला, नोबेल पुरस्कार। और 1973 में ही सैनिक प्रतिक्रांति के जरिए अय्यदे सरकार के तख्ता पलट के ठीक बाद उनका देहांत हो गया। जब उन्हें नोबेल पुरस्कार मिला सन 1973 में, उसी सन में उनका देहांत भी हो गया। नेरुदा की प्रमुख काव्य कृतियां हैं, कविताएं हैं जो 20 love poems and a song of despair, residence on earth, Canto general, the captain's verses और फुली एम्पावर्ड। उनकी आत्मकथा मेमोयर्स दुनिया भर में पढ़ी गई। पाब्लो नेरुदा की कविता जनता के जीवन की अटल अतल गहराइयों से निकली है, मतलब गहराई, डेप्थ के साथ वे कविताएं लिखते हैं। उनकी कविता आम लोगों के प्यार और संघर्ष की आशा निराशा की सघन अभिव्यक्ति है तथा 20वीं सदी के महान संघर्षों के गर्व से उपजी है। महान संघर्षों के गर्व से। इतनी अच्छी रचनाएं हैं उनकी, तभी तो विश्व प्रसिद्ध कवि हैं। जनता के जीवन और संघर्षों में भागीदारी उनकी कविता की शक्ति है। वे सच्चे अर्थों में जनता के कवि थे। जब प्रश्न आपसे कभी पूछा जाए, हमने कहा ना कुछ सवाल में बहुत कुछ सवाल पूछे जा सकते हैं, कुछ सवाल में और सवाल आप भी पूछ सकते हैं, तो यहाँ पर सच्चे अर्थों में वे जनता के कवि थे, अर्थात जन जन की भावनाओं को उन्होंने अपनी रचनाओं में शामिल किया।
नेरुदा की प्रेम कविताएं मानवीय गरिमा और अदम्य जिजीविषा की कविता के रूप में पूरे लातिनी अमेरिका से लेकर स्पेन तक प्रशंसित हुई। अमेरिका से लेकर स्पेन तक प्रशंसित हुई, बहुत अप्रिशिएट किया गया उनकी रचनाओं को। एक तो जनता की कवि, सबकी मन की भावनाओं को, जो भी उनकी रचनाएं पढ़ता अपने आप से कनेक्ट कर लेता था वो। निकारागुआ के महान कवि रुबेन दारियो और अमेरिकी कवि वॉल्ट विट्समन की परंपरा को आगे विस्तार देते हुए नेरुदा ने आधुनिकतावाद और अवंगार्द कविता के एक विशिष्ट लातिनी अमेरिकी संस्करण का निर्माण भी किया। यहाँ प्रस्तुत कविता कुछ सवाल के माध्यम से कवि प्रकृति में होने वाली दो असमान, प्रकृति में होने वाली दो असमान क्या, निर्माण और विध्वंस। निर्माण क्रिएशन, विध्वंस मतलब तम नष्ट, खत्म। तो इस ये, ये जो प्रस्तुत कविता है कुछ सवाल के माध्यम से कवि ने प्रकृति में होने वाली दो असमान विध्वंस और निर्माण को साथ साथ दिखाया है और मनुष्य की अदम्य जिजीविषा का भी वर्णन किया है और उन्होंने बहुत अच्छे से उसका विश्वास के साथ जताया है। उनका पक्का विश्वास है कि अंततः जड़ों को उजाले की ओर चढ़ना है तथा बयार का स्वागत अनेक रंगों और फूलों से करना है, सुंदर सी प्रकृति का निर्माण करना है। चाहे वसंत ऋतु हो, चाहे वर्षा ऋतु हो, चाहे ग्रीष्म ऋतु हो या शीत ऋतु हो, हर एक ऋतु का अनुभव हर एक के लिए अलग अलग होता है। चाहे वो वसंत, जैसे ऋतुओं का राजा वसंत होता है, वसंत ऋतु पता है ना, जनवरी से ही ठंडी ठंडी हवाएं चलती हैं, थोड़ी थोड़ी अच्छी बेहतरीन तरीके से फूल खिलने लगते हैं, पेड़ों में नई नई पत्तियां आती हैं और चारों तरफ मानो मखमली चादर सी बिछ जाती है प्रकृति में। तो जनवरी से ही वसंत ऋतु का आगमन होता है जो फरवरी और मार्च तक अपने चरम उत्कर्ष पर आता है। फरवरी में वसंत पंचमी का त्यौहार मनाया जाता है और उसी फरवरी और मार्च में होली का रंगों का त्यौहार मनाया जाता है। रंगों और फूलों से करते हैं इसका स्वागत। अब यह बात यह है कि क्या सभी के लिए वसंत ऋतु का अर्थ समान है? हम्म, नहीं, सबके लिए वसंत ऋतु का अर्थ अलग अलग है, महत्व भी अलग अलग है, जिसके माध्यम से कभी किसी को वसंत में कुछ, सबके अपने अपने अनुभव है, तो हम ये नहीं कह सकते कि वसंत ऋतु सबके लिए एक समान है, सबके लिए अलग अलग है, सबके लिए विभिन्नता का रूप लिए हुए है। अब वो कैसे? क्योंकि कोई भी व्यक्ति एक दूसरे व्यक्ति के समान नहीं होता, अर्थात हर एक व्यक्ति में असमानता होती है, विविधताएं होती है। सारे व्यक्ति संसार में अनगिनत है ना जनता? परंतु फिर भी सब एक दूसरे से अलग हैं, रंग में, रूप में, कद में, काठी में, गुणों में, यस, फिजिकली भी और मानसिक रूप से भी। कि ये सब क्या है, ये प्रकृति को कैसे पता कि सबको अलग अलग रखना है, नहीं तो मिक्स नहीं हो जाएंगे सब। प्रकृति को कैसे पता है कि जो पेड़ पेड़ एक पौधे को कैसे पता कि मुझे सूर्य की तरफ ही बढ़ना है, यही बताया उन्होंने अपनी कविता में। ठीक है, देखिए इस कविता में पाब्लो नेरुदा ने परिवर्तन का महत्व प्रतिपादित करते हुए कहा है, परिवर्तन ही इस प्रकृति का नियम है। Change is the rule of nature. पारंपरिक कार्य कारण पद्धति से ही सब कुछ नहीं होता है। देश, काल और प्रसंग के अनुसार विविधता स्वीकार भी प्रकृति का नियम है। मतलब ऐसा नहीं है कि हम जैसे थे, अब जैसे एजुकेशन पॉलिसी की हम बात करें तो जब हम स्कूलों में पढ़ते थे ना आपकी तरह, तब शिक्षा का जो रूप था वो एकदम अलग था। टीचर्स के हाथों में डंडा हुए करते थे, स्टिक हुआ करती थी, धड़ाधड़, नहीं आया क्यों नहीं आया, बस समझाना वो अलग बात है, लेकिन अच्छी खासी टीचर सेंट्रिक एजुकेशन था। धीरे धीरे फिर कंस्ट्रक्टिविज्म अप्रोच आया जिसमें स्टूडेंट सेंट्रिक एजुकेशन हो गई, ठीक है, जिसमें विद्यार्थी ही विद्यालय की मुख्य अहम भूमिका के रूप में रखा गया, समझकर ही पढ़ाना होगा, इस तरह की एजुकेशन पॉलिसी आई। अब एनईपी अभी आई है, फिर से चेंज हुई है, जिसमें रुचि के अनुसार कई सारे विषय आ गए हैं, जिसमें अपनी रुचि के अनुसार विद्यार्थी अपनी रुचि, लगन और जो वो चाहे उस तरह के सब्जेक्ट्स को भी मेन सब्जेक्ट के रूप में ले सकता है। जबकि इससे पहले क्या था, को करिकुलर एक्टिविटीज को थोड़ा सा साइड में रखा जाता था, सिर्फ और सिर्फ किताबी ज्ञान को ही मेन उसमें शामिल किया जाता था। लेकिन 2023 जो अब आने वाला है उसमें ये जो नई एजुकेशन पॉलिसी है उसको लागू कर दिया जाएगा सरकार की ओर से, और भी बहुत सारे रूल्स आते जा रहे हैं, उसमें क्या क्या ऐड करना है वो भी बताया। तो परिवर्तन होते रहते हैं। अब हम ये नहीं कह सकते नहीं हम इस एजुकेशन पॉलिसी का बिल्कुल स्वागत नहीं करेंगे, मत करो, हमारे स्वागत ना करने से क्या एजुकेशन पॉलिसी कैंसिल हो जाएगी? <laughs> कदापि नहीं। तो प्रकृति परिवर्तन साथ साथ चलते हैं, हमें भी अपने आप को ढालना होता है, जैसा देश वैसा वेश बनाना पड़ता है, तभी जाकर हम जमाने के साथ कदम से कदम मिलाकर आगे चल सकते हैं और बढ़ सकते हैं। यदि हम अपनी जगह पर तटस्थ रहे, नहीं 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 मैं तो वैसा ही पढ़ूंगा, खड़े रह जाएंगे बीच में, सब आगे निकल जाएंगे, हम पीछे रह जाएंगे। तो यही बताया है कवि ने कि जो भी है उसमें परिवर्तन होता रहता है और सबके लिए प्रकृति का रूप अलग अलग है। तो वसंत ऋतु जो ऋतुराज कहा जाता है जिसको, उसका उदाहरण लिया है।
इस स्थापना के उदाहरण के रूप में कवि समुद्र के पानी आदि की प्रकृति की चर्चा करते हैं कि समुद्र तो इतना विशाल रहता है, इतना विराट रहता है, लेकिन उसका पानी तो खारा रहता है। नदियां जो समुद्र में जाकर मिलती हैं, लेकिन नदियों का पानी मीठा रहता है। फिर नदियों का पानी मीठा है तो वो मिल जाती है, तो समुद्र का पानी खारा क्यों है? तभी तो कुछ सवाल कविता का टाइटल है। कवि कहते हैं कि यदि स्थापित कार्य कारण नियम के अनुसार ही सब कुछ होता तो समुद्र का पानी खारा कैसे होता, जबकि उसमें गिरने वाली सारी नदियों का पानी मीठा है। ऋतु परिवर्तन के साथ पेड़ पौधे आदि में पुरानी छाल पत्ते छूटते टूटते और नए निकलते हैं। ऐसा होना भी किसी स्थापित नियम के तहत नहीं दिखता। जाड़े में संकुचन की स्थिति बनती है और घास कटने के बाद अधिक तीव्रता से बढ़ती है। जैसे मनुष्य की यदि हम बात करें तो वो सोचता है बस अब तो मैं बस बिस्तर पर पड़ा हूं, छुपा रहा हूं, बस मुझे कहीं नहीं जाना। वहीं पेड़ को खचाखच जब माली कटिंग करता है तो वो और अच्छे से बढ़ते जाते हैं। क्या है ये? कवि प्रकृति की अंतःस्थ गतिशीलता, परिवर्तनशीलता की तरफ ध्यान आकर्षित करना चाहते हैं। पूछने की शैली में वह कहते हैं कि जड़ों की स्वाभाविकता धरती के अंदर जाना है, परंतु क्यों और कैसे वे जड़ें बाहर निकल आती हैं? हम्म जबकि जड़ मतलब अंदर, पृथ्वी के अंदर, लेकिन कुछ जड़ें कैसे ऊपर निकल आती हैं? कैसे कैसे? रंग और फूलों में अपनी अलग अलग विशेषता होती है जो किसी लीक से बंधी हुई नहीं होती। हर फूल, फल, पेड़, पौधे आदि का स्वागत अपने अपने ढंग से करते हैं। यहां तक कि वसंत ऋतु भी हर वर्ष, हर समय और हर किसी के लिए एक नहीं होता। वह देश काल के अनुरूप विविध रूप रंग सहज ही स्वीकार करता रहता है। आइए पढ़ते हैं कुछ सवाल। क्या कहना चाहते हैं कवि प्रकृति के माध्यम से? ये इमेज आप देख सकते हैं, आपने वास्तविक रूप में भी प्रकृति का दृश्य अवश्य देखा होगा। और मैंने एक दिन आपसे क्वेश्चन किया था कि आप गांव, खेत या जो जहां भी रहते हैं, मुझे थोड़ा बताइए कि क्या आपने वास्तविक रूप में नदियां, झरने, खेत, खलियान, बैलगाड़ी ये सब देखा है? यदि ये सब देखा है तो मतलब आप प्रकृति के बहुत निकट हो, और प्रकृति के निकट होना तो अपने आप में गर्व की बात है। सारी यदि सारी नदियां मीठी हैं तो समुद्र अपना नमक कहां से पाता है? क्योंकि सारी नदियों का पानी ही तो समुद्र में मिलता है। जब नदियों का पानी मीठा है तो समुद्र का पानी खारा क्यों है? ऋतुओं को कैसे मालूम पड़ता है कि पोल के बदलने का वक्त आ गया? अब वहीं ऋतु, ग्रीष्म हो, शीत हो, वसंत हो, उनको कैसे पता कि अब पत्ते नए नए आएंगे या जो भी छाल है या जो स्टेम है उसकी जो निकलना है। जैसे मनुष्य, उसकी बात अलग है, उसमें बुद्धि दी है, लेकिन पेड़ पौधे या वनस्पति को कैसे पता कि ये सब है, लेकिन वो चलता रहता है चक्र।
कवि प्रश्नात्मक शैली में यह जानना चाहते हैं कि यदि सारी नदियों का जल मीठा है तो समुद्र कैसे खारा हो गया? सारी नदियों का पानी तो समुद्र में मिलता है, क्यों खारा हुआ? ऋतु किस प्रकार अपने नियत समय पर आकर प्रकृति में परिवर्तन ला देती है? सच में किस प्रकार समझ में ही नहीं आता। तभी तो प्रकृति या उनकी जो कविता को एक रहस्यात्मक ढंग से भी पूछा गया है और साथ ही साथ चिंतनीय दृष्टि से भी ये पूछा गया है कि जो उनकी कविता है आखिर उसमें क्या राज क्या है। सवाल में और सवाल छुपे हुए हैं, कवि ने यही पूछा है। कवि के कहने का तात्पर्य है कि ध्वंस और निर्माण प्रकृति के शाश्वत नियम है, दोनों साथ साथ चलते हैं। निर्माण और विध्वंस, मतलब निर्माण और विनाश साथ साथ, एक तरफ खुशी दूसरी तरफ गम, एक तरफ खुशी दूसरी तरफ गम, और एक तरफ रोना एक तरफ हंसना। कहीं लोग बहुत खुश हैं तो कहीं लोग बहुत दुखी हैं। क्या है, बचपन में एक कहानी सुनी थी कि जो भी हुआ वो अच्छा हुआ कहते हुए चले जाओ। सुनाऊं, छोटी सी कहानी है, देखो। आम, एक माँ और एक बेटे रहा करते थे, गांव की स्टोरी है, मतलब कहानी है। माँ बूढ़ी थी, अपने बेटे की जो पत्नी थी मतलब बहू मायके गई हुई थी। तो अब माँ ने कहा कि बेटा बहुत दिन हो गए, बहू को लेवा लाओ। कहले माता जी देखो ऐसी बात है कि वो कई दिनों बाद गई है, अब थोड़ा दिन और रहने लेते हैं। चलो ठीक है भैया। कहला लेकिन बेटा जब भी तुम जाओगे ना गांव, जहां भी दिन डूब जाए, सूर्यास्त हो जाए, तो उसी गांव में तुम ठहर जाना, क्योंकि पहले कोई साधन तो हुआ नहीं करते थे कि भाई चलो साइकिल से चलो या बाइक से चलो या फोर व्हीलर से चलो या जिससे भी चलो, पैदल पैदल जाते थे और कई दिनों में फिर वापस आते थे। तो माँ ने अपने बेटे को समझाया कि जब तुम अपनी पत्नी को लेने जाओगे, मतलब उस गांव जाओगे, तो जहां दिन डूब जाए, डूबने का अर्थ समझते हो ना, सूर्यास्त हो जाए, उसी गांव में तुम रुक जाना, आगे मत जाना। ठीक है, माँ बोली, बच्चे ने मतलब बेटे ने समझ लिया, ठीक है माँ, और सीधे रास्ते से जाना बेटा, टेढ़ा मेढ़े रास्ते को मत चुनना। अब बच्चे की बुद्धि को समझिए आप, उस बेटे ने क्या कहा कि वो आराम से सीधे रास्ते जा रहा था, सीधे रास्ते जा रहा था, जा रहा था। चलो आप अपन देख लेते हैं थोड़ा सा, इस तरह से बढ़ता जा रहा था वो आगे की तरफ, ठीक है, जाता जा रहा था। अब रास्ते में उसको एक पेड़ मिला, एक और पेड़ मिलेगा, जैसे आ, वो रहते ना खजूर टाइप के। अब वो बढ़ता जा रहा था, बढ़ता जा रहा था, बढ़ता जा रहा था। अब रास्ते में उसको एक पेड़ मिल गया। अब उसने कहा माँ ने कहा था सीधे जाना, मुड़ना मत, अब मैं क्या करूं? अब सोचो वो बढ़ता जा रहा है, आ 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 रहा है, और अब उन्होंने कहा माँ ये तो पेड़ है, अब मुझे मुड़ना पड़ेगा। नहीं नहीं, माँ ने कहा था सीधे जाना, तो वो पेड़ पर चढ़ गया। बोले पेड़ पर चढ़ूंगा, उतरूंगा, फिर जाऊंगा। तो जैसे तैसे ये वाला पेड़ था, इस पर तो वो चढ़कर अच्छे से उतर गया और फिर आगे बढ़ा।
कुछ दिन मतलब कुछ समय बाद एक और पेड़ आया और वो था नारियल जैसा पेड़ जिसमें चढ़ने का या उतरने की बहुत मुश्किल होती है। अब क्या करूं, कैसे जाऊं, कैसे चढ़ूं, लेकिन माँ की बात को तो टालना नहीं है। माँ ने कहा था सीधे जाना, रास्ते में पेड़ है, मैं मुड़ सकता नहीं हूं। तो फिर अब बेचारा जैसे तैसे करके वो <laughs> उस पेड़ पर भी चढ़ गया। भूख लगाई, शाम होने वाली थी और माँ ने कहा था कि जहां शाम हो जाए अर्थात जहां दिन डूब जाए वहां तुम रुक जाना। तो अब दिन भी बिल्कुल डूबने लगा था, डूबने लगा था, ठीक है। अब जाता जा रहा, जाता जा रहा और पेड़ पर चढ़ गया। दिन डूब गया, बिल्कुल दिन डूब चुका है, पूरी तरह से सूर्य अस्त हो गया, ठीक है। अब सूर्य अस्त हुआ और उसने कहा कि माँ ने कहा था कि जहां सूर्य अस्त हो जाए वहीं रुकना भी है। अब क्या करें बेचारा, पेड़ पर ही रुक गया। भूख भी लग रही, गांव होता तो कहीं उसको खाने को मिल जाता। हाँ, जैसे तैसे सुबह हुई, फिर से सूरज चमक गया, एकदम सूर्योदय हुआ, उसकी जान में जान आ गई। चलो भाई अब गांव की तरफ चलते हैं। और हुआ क्या कि जिस पेड़ पर वो बैठा था, मतलब चुपचाप कैसे तैसे उसने रात बिताई, भूख लगाई तो कुछ स्त्रियां वहां से लकड़ी बीन कर जा रही थी। तो उन्होंने कहा कि जो भी कहो कि बहन जी या सुनिए मुझे भूख लगी है, कुछ खाने को दोगे? बोले नहीं नहीं, हमारे घर में तो अभी दुख का माहौल है, तुम्हें बड़ी भूख लगी है, हम नहीं दे सकते तुम्हें दुख। तो बोले क्या करूं? बोले ऐसा कहो कि जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ। बोले ठीक है भैया ऐसा कह दूंगा। तो वो कहते जा रहा जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ, जो हुआ वो बहुत बुरा हुआ। अब एक गांव पड़ा, नगर पड़ा, जिसमें राजा के घर में पुत्र रत्न की प्राप्ति हुई। वो कह रहा है जो हुआ बहुत बुरा हुआ। अरे सैनिकों ने पकड़ लिया, पकड़ो इसको। कह रहा है जो हुआ बुरा बहुत बुरा हुआ, चलो महाराज के सामने ले चलते हैं। महाराज के सामने ले गए, बोले महाराज माफी चाहता हूं मैं, क्षमा कीजिए, मुझे तो लग मुझे तो ऐसा कहा था। बोले नहीं, तो मैं ये कहना है कि जो हुआ वो बहुत अच्छा हुआ। बोले ठीक है, अब मैं कहता जाऊंगा जो हुआ बहुत अच्छा हुआ, जो हुआ बहुत अच्छा हुआ। करते बेचारा चला जा रहा, चला जा रहा। अब एक गांव में शमशान घाट की ओर जा रहे थे कुछ लेकर। अब बोले कैसा है ये व्यक्ति, फिर मार लगाई उसकी कि तुम कहते हो कि जो हुआ वो अच्छा। तो कहना अब क्या कहूं, मैं तो इसलिए कह रहा था। नहीं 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 नहीं, तुम कहो कि बस जैसा है वैसा ही रहना चाहिए, जैसा है ठीक है ठीक है, ये सब कुछ नहीं होना चाहिए, सब कुछ अच्छे से हो जाना चाहिए। तो अब वो चलता जा रहा, चलता जा रहा, बड़ी मुश्किल के साथ। कहने का तात्पर्य है कि यहां पर ध्वंस और निर्माण, ठीक है, ये जो दोनों साथ साथ हैं और ये शाश्वत सत्य है जिसमें किसी भी तरह के मिलावट की कोई गुंजाइश नहीं है। प्रकृति सत्य है, परमात्मा सत्य है और मनुष्य जो इस बात को बहुत अच्छे से समझ पाते हैं वो आराम से अपना जीवन यापन कर पाते हैं। तो इस कविता में भी कवि ने यही कहा है कि ध्वंस और निर्माण प्रकृति के शाश्वत नियम है, दोनों के साथ साथ चलते रहते हैं। कभी हंसता है तो कभी रोना है, तो कभी सूर्यास्त है तो कभी सूर्योदय भी है। ठीक है, नदी के दो किनारे की समान है हमारा जीवन। और आगे चलते हैं। कवि पाब्लो नेरुदा जी द्वारा लिखित कविता कुछ सवाल शीर्षक, इसमें कवि ने प्राकृतिक नियमों के साथ साथ मानव की जिजीविषा पर प्रकाश डाला है कि किस प्रकार मानव अपने मन में एकदम जिजीविषा का भाव लेकर संघर्ष करता रहता है जीवन भर। कवि कहते हैं कि ध्वंस तथा निर्माण सदा से होता आया है। मनुष्य अपनी जिजीविषा के सहारे सृजन करता है। जैसे नदी का मीठा जल निर्माण का प्रतीक है और समुद्र का जल विनाश का खारा, और साथ ही साथ सृजन के लिए तत्पर होता है। समुद्र का जल खारा विनाश या ध्वंस का प्रतीक है। मनुष्य जल पीकर जीवन धारण नहीं कर सकता, समुद्र के पानी को नहीं पी सकते। इतना विशाल, इतना विराट होने के बाद भी उसका पानी पीने योग्य नहीं है। समय आने पर ऋतु स्वयं आ जाती है, अर्थात ऋतु अपने नियम के अनुसार परिवर्तन लाती है और प्रकृति में नवजीवन का संचार कर देती है। तात्पर्य है कि जिजीविषा के कारण ही सृष्टि गतिमान है। पढ़ते हैं आगे। अब देखिए, आपने हरी हरी घास वास्तव में भी देखी होगी, इमेज में भी आप देख सकते हैं कि जब कोई गार्डन हो या कहीं भी काट दी जाती है तो वो और जल्दी से बढ़ती है। क्यों? उसको कैसे पता कि मुझे उस ऊपर की ओर बढ़ना है? ऐसे ऐसे भी तो फैल सकती है, नीचे की तरफ तो बिछ भी तो सकती है। कैसे? ये सब क्या है? ये प्रकृति की आंतरिक शक्ति का ही तो कमाल है। प्रकृति अपने आप में सब कुछ समेटे हुए है, सब कुछ। जाड़े इतने सुस्त रफ्तार क्यों होते हैं? सिर्फ मनुष्य के लिए, वो जो सोचता है कि बस मैं घर में ही रहूं, कहीं जाना ना पड़े। और दूसरी कटाई की घास इतनी जल्दी उदीयमान कैसे जड़ जानती हैं जड़ें कि उन्हें उजाले की ओर चढ़ना है, जबकि जड़ों का तो काम है जमीन के अंदर जाना, लेकिन कुछ जड़ें बाहर आ जाती हैं, ऊपर की ओर आ जाती हैं। कैसे? ये क्या है? किसने कहा उनसे कि ऊपर आ जाओ, ऊपर आ जाओ, तुम्हारी आवश्यकता है, या तुम अंदर क्यों हो? लेकिन फिर भी आ जाती। तो ये सब क्या है? वास्तव रूप में कुछ सवाल से बहुत कुछ सवाल सामने आ रहे हैं। कवि प्रकृति में होने वाली दो असमान घटनाओं के बारे में जानना चाहते हैं कि जाड़े की ऋतु मंद गति से गुजरती है। तात्पर्य है कि जाड़े में अर्थात इच्छा शक्ति मंद होने पर विकास कम हो जाता है, जबकि जिजीविषा के फलस्वरूप जितनी अंदर जिजीविषा होगी, जिज्ञासा होगी, जुनून होगा, जिद होगी, उतना ही हम आगे बढ़ने के लिए प्रेरित होंगे। जितना ही हम ऐसे आलस को बैठ जाएंगे, चलो ठीक है ना, मिल तो नहीं है दो वक्त खाने के लिए, और क्या करना है, तो बस हम वहीं पड़े रहेंगे। जैसे कटी घास हवा का संयोग पाकर उड़ती हुई प्रतीत होती है, किस प्रकार जड़ें धरती से रस प्राप्त करके पेड़ पौधों में जीवन प्रदान करती हैं। तात्पर्य है कि मानव जिजीविषा के भाव के कारण नव निर्माण के लिए प्रेरित हुआ है। आगे कवि का विश्वास है कि मनुष्य जिजीविषा के बल पर सृष्टि का निर्माण करता है। उत्थान और पतन, उत्थान मतलब हम्म जैसे निर्माण और विकास, ठीक। ध्वंस और निर्माण प्रकृति का नियम है, दोनों अपने अपने नियम के अनुसार चलते हैं। ध्वंस के बाद मनुष्य अपनी सुख सुविधा के लिए निर्माण में जुट जाता है। बहुत सारी प्राकृतिक आपदाएं आती हैं, बाढ़ आता है, सूखा आता है, तो कहीं आंधी तूफान आ जाता है, तो क्या मनुष्य जीना छोड़ देता है? नहीं। आ, यह ना कि जीवन नहीं मरा करता है। कितनी बार गगरियां टूटी, शिकन न आई पनघट पर, कितनी बार कश्तियां डूबी, चहल पहल वैसी ही तट पर। आ, चंद खिलौनों के खोने से बचपन नहीं मरा करता है, जीवन नहीं मरा करता है। I think ये बच्चन जी की कविता है, हरिवंश राय बच्चन जी की, और हो सकता है मैं थोड़ा विस्मृत हो रही हूँ। तो यहाँ पर कहने का तात्पर्य है कि सब कुछ होता है, लेकिन प्रकृति और जो संसार का नियम है वो फिर भी चलता रहता है। कहने को अरे इसके बिना ऐसा कुछ नहीं हो सकता, मैं नहीं हूंगा तो क्या होगा, सब कुछ होता रहता है, क्योंकि नाश और निर्माण साथ साथ चलते हैं, दोनों अपने अपने नियम के अनुसार चलते हैं। मनुष्य अपनी सुख सुविधा के लिए नए निर्माण में जुटता है। कवि अपना विश्वास प्रकट करते हुए कहते हैं कि जिजीविषा मानव जीवन की ऊर्जा है, जैसे जड़ें धरती से इसी कामना से रस ग्रहण करती हैं कि एक दिन उसे उजाले की ओर चढ़ना है, अर्थात उसे शाखाओं का विकास पाना है। तात्पर्य है कि जो मनुष्य दृढ़ता के साथ कर्म पथ पर आरूढ़ हो जाते हैं उसका जीवन निश्चय ही सुखमय हो जाता है। बस यही तो है कि जो राह चुनी तूने उस राह पे राह ही चलते जाना रे, कितनी हो लंबी रात दिया बन जलते जाना रे, क्योंकि मनुष्य का काम है, प्रकृति का काम है निरंतरता के साथ आगे बढ़ते जाना। ठीक है, अगला है और फिर बयार का स्वागत, हवा ठंडी ठंडी सुगंधित नए रंग बिरंगे फूल, ऐसे रंगों और फूलों से करना, क्या हमेशा वही वसंत होता है, वही किरदार फिर दोहराता हुआ? कभी पूछना चाहते हैं, क्योंकि कुछ सवाल हैं, बहुत कुछ सवाल हैं कि क्या जो वसंत पहले था, जो भूतकाल का वसंत था, वो सेम वर्तमान काल का भी वसंत होगा क्या? या जो अभी वर्तमान का वसंत है, क्या भविष्य का वसंत भी ऐसा ही होगा? नहीं। अब नहीं तो क्यों नहीं? उत्तर में सवाल, सवाल में उत्तर, सवाल में जवाब, जवाब में सवाल, प्रश्न में उत्तर, उत्तर में प्रश्न। यही है कि उन्होंने कहा कि क्या हर एक ऋतु में हर समय वसंत एक सा होता है? उत्तर आया नहीं। उत्तर मिल गया ना नहीं। अब नहीं में फिर सवाल आ गया कि क्यों नहीं? क्योंकि समय, परिस्थिति और जो भी सारा कुछ चलायमान रहता है वो एक सा नहीं रहता। प्रकृति का जो नियम है वो हमेशा चलता रहता है, रुकता नहीं है। इसलिए सबके लिए वसंत एक समान नहीं होता।
कवि जानते हैं, जानना चाहते हैं कि निर्माण के बाद सारा वातावरण वैसा ही हो जाता है जैसे ध्वंस के पहले था। बाढ़, तूफान, सूखा, कितना कुछ हो जाता है, तो क्या मनुष्य जीना छोड़ देता है? अरे वो फिर से निर्माण में जुट जाता है और फिर पहले जैसा फिर वो अपने आप को संबल प्रदान करता है और फिर अपने रूप में आ जाता है। कवि अपना विश्वास प्रकट करते हुए कहते हैं कि हर ध्वंस के बाद मानव अपनी जिजीविषा के सहारे पहले जैसा निर्माण कर लेता है। जिस प्रकार वसंत के आने पर प्रकृति अपने सारे सौंदर्य के साथ प्रस्तुत हो जाती है और वह परिवर्तन हर वसंत में होता है, उसी प्रकार ध्वंस तथा निर्माण कार्य भी चलते हैं। देखो पतझड़ में कैसे पतझड़ में टूट जाती हैं पत्तियां, चारों तरफ सूखा सूखा रूखा रूखा दिखाई देता है, हरियाली कहीं नहीं दिखाई देती। तो क्या वैसा ही रहता है? नहीं, जैसे ही वसंत आता है पुनः हरी हरी पत्तियां और प्रकृति मानो सजी धजी दुल्हन के समान हो जाती है, साक्षात देवी माँ लक्ष्मी का रूप धारण कर लेती है। तो कहने का तात्पर्य है कि हर ध्वंस के बाद मानव भी अपने जिजीविषा के सहारे से निर्माण करता है, जैसे वसंत के आने पर प्रकृति अपने रूप के जो सौंदर्य उसको पुनः पेश करती है और हर वसंत में होता है। उसी प्रकार ध्वंस तथा निर्माण कार्य चलते रहते हैं। अतएव अनुकूल वातावरण का निर्माण होते ही मनुष्य की आशा बलवती हो जाती है। जिस भी जिस तरह के वातावरण की वो चाह रखता है, अर्थात जैसा उसको चाहिए और वैसा ही हो जाता है तो वो खुश हो जाता है। उसके अनुकूल यदि वातावरण मिल जाए तो वो प्रसन्नचित हो जाता है, उसको बहुत अच्छा लगता है, उसके हृदय को सुकून। और उसके अनुकूल ना होकर प्रतिकूल हो जाए तो वो उदास हो जाता है और उसके मन में कई सवाल फिर खड़े हो जाते हैं। तो यही बताया है कवि ने इस कविता के माध्यम से। आइए जानते हैं इसकी व्याख्या। प्रस्तुत पंक्तियां पाब्लो नेरुदा जी द्वारा लिखित कुछ सवाल शीर्षक कविता से ली गई हैं। जब भी हम व्याख्या करते हैं तो ये बात आपको हमेशा याद रखनी है कि हमें उस पंक्तियों का बताना होगा कि वो कविता कौन सी कविता से वे पंक्तियां ली गई हैं और इनके रचनाकार कौन हैं, ठीक है। साथ ही साथ किस प्रसंग का वर्णन है। इनमें कवि ने वातावरण के महत्व पर प्रकाश डाला है। कवि का मानना है कि वातावरण किसी भी नए सृजन का आधार है। अनुकूल वातावरण में ही व्यक्ति विकास करता है, अर्थात मनुष्य के अनुकूल एकदम उसके अनुसार यदि कार्य हो जाए तो वो विकास की ओर चला जाता है, यदि उसके अनुसार कार्य नहीं होता है तो वो उदास हो जाता है और बिल्कुल वहीं ठहर सा जाता है अथवा एक नया संसार बसाता है। अतएव व्यक्ति अनुकूल वातावरण का हृदय से स्वागत करते हैं, क्योंकि व्यक्ति अनुकूल वातावरण में ही जीवन के मर्म को समझता है अथवा महान पद पर आसीन होने में सफल होता है। इसलिए कोई भी कवि, कोई भी व्यक्ति, समाज अथवा देश उपयुक्त वातावरण पाकर ही पूज्य बनता है। कोई भी व्यक्ति पूजनीय कब बनता है? जब उसके अनुकूल वातावरण होता रहा है, होता रहा है, होता रहा है और उसको वो अनुकूल वातावरण प्राप्त होता रहा है और परिस्थितियां प्राप्त होती रही हो तो वो अपने आप को विकास की ओर ले जाता है और वो पूजनीय बन जाता है और वो महान बन जाता है।
जैसे वसंत के आने पर बयार का स्वागत अनेक रंगों तथा फूलों से इसलिए किया जाता है क्योंकि बयार वातावरण को मधुमय बना देते हैं। अब सोचो कितनी अच्छी बात की है कि बयार या हवा का स्वागत क्यों किया जाता है। खिल खिलाकर फूल, रंग बिरंगे फूल हवा का स्वागत क्यों करते हैं? क्योंकि वो हवा या बयार है फूलों की खुशबू चारों तरफ चारों तरफ बिखेर देता है, इसलिए उसका स्वागत होता है। ठीक वैसे ही मनुष्य की अदम्य, अदम्य मतलब पूरे दम, मतलब मतलब इतना साहस, अत्यधिक साहस के साथ, जोश के साथ, उम्मीद के साथ, वैसे ही मनुष्य की अदम्य जिजीविषा में वातावरण ऐसा बन जाता है कि सभी हृदय से उसका स्वागत करते हैं। वसंत की भूमिका सदा एक सी रहती है। बयार अर्थात वातावरण ही स्वागत योग्य बना देते हैं। जो परिस्थिति है, जो वातावरण है, जो मौसम है, वो अनुकूल होता है तो व्यक्ति अपने आप विकास की ओर चला जाता है और कब व्यक्ति साधारण से असाधारण बन जाता है पता ही नहीं चलता। प्रकृति का रूप भी अनोखा है, सच धन्य है। आशा करती हूँ बहुत ध्यान से आपने इन पंक्तियों को सुना है, कविता को समझा है और कुछ सवाल से जो सवाल आपके मस्तिष्क में उभर रहे हैं उन सवालों के जवाब भी आपको मिले हैं। जवाब में भी कुछ सवाल अवश्य निकल कर आए होंगे, तो जो भी यदि आपके मस्तिष्क में जो सवाल आए हैं और जिनका उत्तर आप नहीं समझ पा रहे हैं अभी, तो पूछिएगा, उनका उत्तर देने की मैं भरपूर प्रयास करूंगी। ठीक है, इसी तरह से हमारे साथ बने रहिए magnet brains पर, जो आप सभी को 100% फ्री ऑनलाइन एजुकेशन प्रोवाइड करता है, जिसमें शामिल है अंग्रेजी मीडियम की यदि हम बात करें तो किंडरगार्टन से क्लास 12 तक की online school education free, Hindi medium की यदि हम बात करें तो कक्षा 7वीं से 12वीं तक की ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन है फ्री। साथ ही साथ सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आप देख सकते हैं शत प्रतिशत फ्री। इतना ही नहीं, आप सोचिए इतनी सारी परीक्षाएं जो भी, जैसे अभी आप क्लास 9th में हैं, 10th में जाएंगे, उसके बाद आप स्ट्रीम चुनेंगे, कौन सी फील्ड में जाना है आपको, जिस भी फील्ड में जाना है, चाहे कोई सी भी परीक्षा देना हो, एनटीएससी हो, ओलंपियाड हो, आईआईटी हो, JEE, NEET, UPSC, bank, RRB, SSB, JIB, CAIB, सभी प्रकार की प्रतियोगी परीक्षाओं के वीडियोस भी आपको एब्सोल्युटली फ्री प्रोवाइड कर किए जाते हैं। तो आप सभी विषय के वीडियोस, हर एक विषय के वीडियोस ध्यानपूर्वक देखिए, क्योंकि यहाँ किसी दो चैप्टर्स या दो पार्ट या दो विषय की बात नहीं है भाई, कंप्लीट सिलेबस, संपूर्ण पाठ्यक्रम है 100% फ्री। इस स्वर्णिम अवसर का लाभ उठाइए, ध्यानपूर्वक वीडियोस देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए, क्योंकि सब्सक्रिप्शन का कोई चार्ज नहीं है। आप बस शेयर करो ताकि हर घर तक Magnet Brains free online education पहुंच जाए और सभी विद्यार्थी इसका लाभ उठाकर अपने जीवन को धन्य कर सकें, अर्थात अपने पैरों पर खड़े होकर समाज में सम्मान प्राप्त कर सकें और अपनी सफलता तक पहुंच सकें। साथ ही साथ फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पर भी जाइए, आप अपडेटेड रखिए। चलिए तो मिलते हैं Next Video में। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए, प्रसन्न रहिए। Bye, thank you so much.